हेलो फ्रेंड्स, मेरी चैनल सीमा बुंदेली किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ Bhindi bharta. इसके लिए मैंने भिंडी ले ली है आठ दस और इसके दोनों साइड से निकाल दिया है इनका आगे पीछे का, और tamatar ले लिए हैं चार, और मैंने इनको सारी भिंडियों को आगे पीछे का निकाल दिया है और देख के ले ली हैं। और अब इसमें एक तवा रखा है गैस पर, तवे में थोड़ा सा सरसों का तेल डाल दिया है और तेल डाल के तेल को पूरे तवे में मिला देंगे, कर देंगे और गैस ऑन करके अब हम इसमें भिंडी रख देंगे। तेल हल्का सा गर्म हो जाए तो भिंडी रख देंगे और भिंडी रख के फिर इसमें tamatar भी रख देंगे हम और दोनों चीज़ को अच्छे से भून लेंगे और भूनने के लिए रख देंगे। फिर इनको बीच बीच में देखते रहेंगे, अलट पलट कर देंगे और अच्छे से भुन जाए भिंडी। और ये Bhindi ka bharta बहुत अच्छा लगता है और खाने में बहुत अच्छा लगता है रोटी के साथ। और आप लोग ज़रूर बनाइए, आपको अगर पसंद आए और मेरी recipe अगर पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। और ये Bhindi bharta आप लोग ज़रूर ट्राई करिए एक बार, बहुत अच्छा लगता खाने में। और देखिए यह भिंडी मेरी भुंज गई है, सिक गई है, तो मैं इसको अब निकाल देती हूँ। और tamatar को भी थोड़ा पलट देंगे, tamatar भी एक साइड से हो गए हैं, दो दूसरे साइड पलट दिए हैं। और भिंडी भी मेरी पूरी भुन गई है, तो भिंडी को मैंने निकाल दिया है। थोड़ी भिंडी कम लग रही थी तो थोड़ी सी चार पाँच छः भिंडी और मैंने रख दी हैं छोटी छोटी। और tamatar भी भुन गए हैं, सारे tamatar भुन गए तो उनको निकाल दिया। भिंडी भी भुन गई है तो सबको हमने निकाल दिया है। अब हम भिंडी को एक बाउल में रख लेंगे और tamatar का जो पीछे का ग्रीन वाला हिस्सा रहता है उनको निकाल देंगे और tamatar के छिक्कल भी निकाल देंगे ऊपर ऊपर के। और अब भिंडी को मैश करेंगे अच्छे से हाथों से, अच्छे से मैश हो जाएगी। और भिंडी को अच्छा भूनना है कि वो हाथों से अच्छे से मैश हो जाए। और भिंडी मैश हो गई है तो अब हम tamatar को मैश कर देंगे और अच्छे से दोनों को मिक्स करके फिर इसमें हम namak डालेंगे, Hari mirch डालेंगे और Hari dhaniya डालेंगे और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग namak डाल देंगे, आपको जितना कम ज़्यादा चाहिए हो। और इसमें आप chilly flex भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला, मेरे यहाँ कम तीखा खाते हैं तो Hari mirch ही डाल दी मैंने ज़्यादा सी। और यह Bhindi bharta मेरा रेडी हो गया है। ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। मेरी recipe अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching. Bye bye.